हेलो दोस्तों, मैं santosh gupta और आप देख रहे हैं optical world. आज हम बात करने वाले हैं progressive lenses और bifocal के बारे में। progressive lenses bifocal से कैसे अलग है और दोनों लेंसेज में क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, तो इन सारी बातों पे आज चर्चा होने वाली है। तो video के लास्ट तक हमारे साथ बने रहिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली सारी video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए video को चालू करते हैं। तो आज हम समझेंगे progressive lenses के बारे में और bifocal lenses के बारे में। मार्केट में आप बहुत सारे लेंसेज अवेलेबल हैं, तो आज मैं बताऊंगा कि कौन सा लेंस आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं bifocal lenses के बारे में। bifocal lenses कुछ इस तरह के होते हैं। bifocal lenses एक लाइन के द्वारा बाइफर्केट किया जाता है, यानी अलग किया जाता है। ये लाइन दिख रहा होगा आपको, ये ऊपर का हिस्सा इससे आपको दूर का दिखेगा और ये नीचे का हिस्सा नज़दीक का दिखता है। bifocal lenses का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन ने आज से 400 साल पहले किया था। जब बेंजामिन फ्रैंकलिन को बार-बार अपना दूर का चश्मा और नज़दीक का काम करने के लिए नज़दीक का चश्मा बदलना पड़ता था, तो इसके लिए उन्होंने दो लेंसेज को मर्ज करके bifocal lenses का आविष्कार किया। bifocal lenses का सबसे जो मेन प्रॉपर्टी है कि वो लेंस काफ़ी सस्ता आता है। वो लेंस आपको तीन सौ रुपये से स्टार्ट होके तीन हज़ार रुपये तक के बीच में आपको मिल जाते हैं। अब bifocal lenses की कमी के बारे में बात कर लेते हैं। bifocal lenses की सबसे जो बड़ी कमी है उसमें ये लाइन विजिबल होता है, जो distance और रीडिंग यानी दूर का विजन और नज़दीक का विजन को अलग करता है, ये लाइन विजिबल होती है। ये लाइन विजिबल होने की वजह से बहुत सारे लेंस, लोगों को ये लेंस पसंद नहीं आता है। दूसरी जो सबसे बड़ी कमी होती है bifocal lenses की, उसमें intermediate जोन नहीं होता है, यानी आप दो से पाँच फीट का distance क्लियरली आप नहीं देख सकते हैं। उसके लिए आपको काफ़ी एडजस्ट करने की ज़रूरत पड़ती है। दो फीट की अंदर की चीज़ अगर आप देखना चाहते हैं तो आप क्लियर देख सकते हैं। पाँच फीट की दूर की चीज़ अगर आप देखना चाहते हैं तो क्लियर देख सकते हैं, लेकिन दो से पाँच फीट के लिए आपको ट्रबल करना पड़ता है। ये उसकी दूसरी कमी हो गई। तीसरी कमी ये है कि उसमें जंप, जंपिंग इफेक्ट आता है, यानी आपको सडनली आप distance देखते हैं, फिर सडनली आपको नज़दीक देखना पड़ता है, आता है इमेज जंपिंग इफेक्ट। तीसरा, कभी आप सीढ़ी पे चढ़ते हैं तो वहाँ पे भी आपको क्लियर विजन नहीं मिलता है, आपको बहुत सारे कंफ्यूजन उसमें देखना पड़ता है। intermediate जोन bifocal में नहीं होने की वजह से कंप्यूटर विजन क्लियर नहीं होता। जब आप कंप्यूटर पे वर्क करते हो तो आपको ऐसा नज़दीक जाके देखने की ज़रूरत पड़ती है।
इस हिसाब से आपको कंप्यूटर कंप्यूटर पे जब भी आप काम करते हो तो काफ़ी ट्रबल करना पड़ता है। इसके अलावा इसमें कॉस्मेटिक लुक भी अच्छा नहीं आता क्योंकि लाइन विजिबल होती है। चलिए आप बात कर लेते हैं progressive lenses की। ये देखिए progressive lenses कुछ इस तरह के होते हैं। इसमें कोई इन, आ, कोई लाइन नहीं होता है, पूरा लेंस प्लेन होता है। आपको इसमें distance vision मिल जाता है, रीडिंग विजन मिल जाता है, इवन आपको intermediate vision भी मिल जाता है। Intermediate vision जैसे कंप्यूटर हो गया या फिर कोई भी दो से पाँच फीट की distance है उसको आप इस progressive lenses में क्लियरली आप देख सकते हो। इसमें ये लेंस इस तरह से बनाया जाता है, जैसे ये distance, यहाँ पे आपका distance का नंबर डाला जाएगा, यहाँ पे रीडिंग का नंबर डाला जाएगा और इन बिटवीन आपका नंबर ग्रेजुअली distance से रीडिंग तक चेंज होता रहेगा। इस वजह से आपको सारे distance clear progressive lens में दिखाई देते हैं। ऐसा नहीं है कि progressive lens में कोई कमी नहीं है, progressive lenses भी कमी होती है। जैसे कोई भी progressive lens में जो साइड का विजन होता है वो डिस्टॉर्टेड विजन होता है, वहाँ पे आपको वो क्लियरिटी नहीं मिलती है जो बीच के लेंस में मिलती है। तो डिस्टॉर्शन इसकी सबसे बड़ी कमी है। और दूसरा, अगर कोई डेडिकेटेड distance का glasses है, यानी कोई दूर के लिए ही चश्मा बना हुआ है, उसमें जो आपको क्लियरिटी मिलेगी, या कोई नज़दीक का चश्मा है उसमें जो क्लियरिटी मिलेगी, या कोई कंप्यूटर के लिए स्पेशली glasses बनाया हुआ है उसमें जो क्लियरिटी मिलेगी, वो क्लियरिटी आपको progressive lens में नहीं मिलेगी। आप एक एग्जांपल से समझ सकते हैं, अगर एक स्पोर्ट कार है तो जो स्पीड देगी वो एक नॉर्मल कार नहीं देख सकती, लेकिन एक नॉर्मल कार से आप आराम से ट्रेवल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लग्जरी कार लेते हैं तो उसमें आपको स्पीड भी मिल जाती है, कंफर्ट भी मिल जाती है। तो आप ऐसा समझ सकते हैं कि progressive lenses आपकी एक लग्जरी कार की तरह है, जिसमें आपको स्पीड भी मिल सकती है और आपको कंफर्ट भी मिल सकता है। Bifocal को आप इस तरह से रेगुलर कार की तरह देख सकते हैं। Progressive lens में दूसरी सबसे बड़ी कमी है कि progressive lenses conventional progressive lens से लेके टेलर मेड progressive lenses तक बहुत सारी वैरायटी में आता है। तो इसमें हमको कंफ्यूजन होता है कि हमारे लिए कौन सा progressive lens अच्छा रहेगा। तो मैं जैसे आपको दिखाना चाहता हूँ, जैसे इस लेंस में आप देख सकते हैं कि इसमें distortion lens distortion level काफ़ी कम है और दूसरी लेंस में हम देखते हैं कि इसमें डिस्टॉर्शन लेवल थोड़ा ज़्यादा है। तो आप अपने काम के हिसाब से ये डिसाइड कर सकते हैं कि आपका distance का ज़्यादा काम है, रीडिंग का ज़्यादा काम है या फिर intermediate के लिए ज़्यादा काम है। उस हिसाब से आप किसी भी ऑप्टिशियन से पूछिए अपने काम के हिसाब से कि कौन सा progressive lenses हमारे लिए अच्छा रहेगा।
तीसरी जो कमी progressive lenses की है, progressive lenses को आपको हमेशा यूज टू इट होना पड़ता है, यानी आपको नया नया progressive lens लेते हैं तो दो चार दिन आपको आदत करनी पड़ती है। तो इस सारी progressive lenses and bifocal में डिफरेंसेस हैं और इनके जो प्रॉन्स थे और कॉन्स थे उसके बारे में मैंने चर्चा किया। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कौन सा लेंस अच्छा लगता है, आप progressive lens पहनना पसंद करते हैं या फिर bifocal, तो कमेंट करके मुझे बताइए। और अगर आपको हमारे video अच्छे लगते हैं तो इस video को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करिए। अपनी आंखों का ध्यान रखिए। Love your eyes, protect your eyes. धन्यवाद।